डावसन कोल लुसियाना के कोस्ट पर एक ऑयल शिप पर काम करता है। रात होते ही वहां पर एक एक्सीडेंट हो जाता है जहां शिप पर एक्सप्लोजन होने लगते हैं और डावसन देखता है कि लोग फंसे हुए हैं शिप पर, जहां वो उनको तो बचा लेता है लेकिन वो खुद पानी में गिर जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं अमांडा जो कि अपने बेटे के साथ आसमान के स्टार्स को देखती है। उसका बेटा टीनेज है, जहां अमांडा बेटे से कहती है कि ये स्टार्स हमारा फ्यूचर हमें बता सकते हैं। जब डावसन का एक्सीडेंट होता है तब अमांडा को कुछ बैड फीलिंग्स आ रही थी। डावसन पानी में डूब रहा है तभी उसे अमांडा नजर आती है डूबते हुए। कुछ देर बाद वो खुद को हॉस्पिटल में देखता है जहां डॉक्टर कहते हैं you are lucky, otherwise it is impossible. Dawson कहता है मैं अपनी लाइफ का पर्पस ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ। एक दिन अमांडा और डावसन को एक लॉयर का कॉल आता है। वो बताता है कि टक मर चुका है जो कि डावसन के फादर जैसा ही था। वहीं अमांडा इतना सुन अपने हस्बैंड को वहां जाने का बोलती है, जिस पर उसका हस्बैंड कहता है मैंने हम दोनों के लिए कुछ प्लान किया है, कुछ स्पेशल नाइट डिनर साथ में ड्रिंक। जिस पर अमांडा गुस्से में वहां से चली जाती है और टक के घर पहुंच जाती है जहां डावसन पहले से ही आ चुका था।
Amanda?
Hi.
वो दोनों आपस में बातें करते हैं जो कि वो दोनों आज बीस साल बाद मिले थे। डावसन कहता है तुम अभी भी वैसी ही हो, अमांडा यहाँ ज़्यादा नहीं रुक सकती मैं, वो यहाँ पर सिर्फ टक के लिए आई थी।
Good to see you.
Oh, well, I'll see you tomorrow.
Tomorrow?
Yeah, the lawyer.
Okay.
Movie flashback में जाती है जहाँ पर डावसन अपने दोस्त बॉबी के साथ एक रेस्टोरेंट में होता है, जहाँ डावसन अमांडा को देखता है। तभी बॉबी उसे बताता है कि उसकी गर्लफ्रेंड प्रेग्नेंट है और वो दोनों जल्दी शादी करने वाले हैं। इसके बाद वो घर जाते हैं, ऑन the way होते हैं, उनकी गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम की वजह से वो रुक जाती है। उस दौरान उनके ठीक पीछे गाड़ी में उनको कंटिन्यू हॉर्न देकर कुछ लोग परेशान करते हैं, जिस पर डावसन उनके पास जाता है और कहता है अगर हेल्प नहीं कर सकते तो परेशान भी ना करो। यहाँ पर उस गाड़ी में अमांडा भी उसे नज़र आती है, जहाँ अमांडा उसकी हेल्प करती है और अपने फ्रेंड्स के बिहेव के लिए उसे सॉरी बोलती है और चली जाती है।
Hey!
It's all right. You don't have to wait around. Thanks for your help.
Amanda यहाँ उसे बात करना चाहती थी लेकिन डावसन ने उसे जाने का बोल दिया। तब बॉबी उसे कहता है you are stupid, वो तुमसे बात करना चाहती थी। नेक्स्ट डे वो दोनों वापस मिलते हैं जहां पर डावसन अमांडा से पूछ ही लेता है कि क्या कल तुम मुझसे बात करना चाहती थी। अमांडा कहती है चलो अच्छा हुआ तुमको समझ आया। इसके बाद वो दोनों डेट पर जाने का प्लान करते हैं।
Figure out how to flirt with me by
इसके बाद डावसन घर जाता है। वो आज बहुत खुश है। घर पहुंचता है तो उसके फादर उसे कल साथ चलने का बोलते हैं, लेकिन डावसन को डेट पर जाना है, सो वो अपने फादर को मना कर देता है। उस दौरान दोनों के बीच में इतनी बहस होती है कि डावसन घर छोड़ देता है
You still got someplace to be Saturday night? Yes, sir. Yeah, Papa, shut the hell up. You hit me, you see that, I get you.
और बाहर बारिश बहुत तेज़ हो रही थी तो वो एक गैराज में चला जाता है। जब सुबह उठता है तो देखता है कि एक आदमी गन पॉइंट किए हैं। जो टक था वो उसे पूछता है कि तुम्हारे पास रहने को घर नहीं। डावसन कह देता है नहीं। टक डावसन के फादर को जानता है। डावसन का फादर जो कि इलीगल काम करता है और उसे ये भी पता था कि वो यहाँ क्यों है। तक वो उसे एक ड्रेस ला करके दे देता है और कहता है कि अगर यहाँ रहना है तो ये पहन लो। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं घर पर अमांडा डावसन का वेट कर रही है। डावसन जब नहीं आता तो वो गुस्से में डावसन के पास पहुंचती है और उस पर गुस्सा करती है, तुमको नहीं आना था तो मुझे बताना तो था, मैं सिर्फ तुम्हारे साथ एक बार डेट करना चाहती थी। और वहाँ से वो निकल जाती है। तब डावसन उसे रोक सब कुछ बताता है। इसके बाद वो दोनों एक साथ एक वाटर टैंक पर बैठे हैं और बातें करते हैं, जहां अमांडा लॉ स्कूल ज्वाइन करके एक एन जी ओ ज्वाइन करना चाहती है। वो बच्चों के लिए कुछ करना चाहती है। फिर वो डावसन से पूछती है, डावसन को कॉलेज नहीं जाना चाहता। अमांडा कहती है तुमको जाना चाहिए, you are different student. लेकिन अमांडा समझ जाती है कि वो झूठ बोल रहा है। तब डावसन अमांडा को उसके घर ड्रॉप करने जाता है और गार्डन में एक रोज़ तोड़कर वो अमांडा को दे देता है और दोनों एक दूसरे को यहाँ पर पहली बार किस भी करते हैं। मूवी वापस से प्रेजेंट में आती है, जो कि अमांडा डावसन लॉयर के पास बैठे हैं। लॉयर कहता है कि टक की लास्ट विश थी कि उसकी अस्थियां उसके कॉटेज के बैकयार्ड में ही रखी जाएं, जो कि उन दोनों के नाम पर कर दिया गया है। और इसके बाद दोनों वहां से जाते हैं। On the way Dawson Amanda से उसकी लाइफ के बारे में पूछता है। अमांडा कहती है हम टक की विश पूरी करेंगे और वापस अपनी अपनी लाइफ में चले जाएंगे। अमांडा को टक के घर से एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा था स्पेशल फॉर अमांडा, और चूँकि अमांडा के लिए ही था, अमांडा उसे पढ़ती है जिसमें लिखा था तुम दोनों ने एक दूसरे को बहुत ज़्यादा हर्ट किया है, अगर तुमको लाइफ में आगे बढ़ना है तो तुम दोनों को खुद को एक दूसरे को माफ़ कर देना चाहिए। मूवी वापस से फ्लैशबैक में जाती है जहां पर डावसन और अमांडा साथ में मस्ती कर रहे होते हैं। वहां उसके फादर उसे लेने आ जाते हैं। उन्हें देख डावसन अमांडा को वहां से जल्दी से जल्दी जाने का कहता है, क्योंकि उसके फादर इलीगल काम करते थे, वो उसे हर्ट नहीं करना चाहता था। उसके फादर डावसन से घर चलने का कहते हैं। डावसन मना करता है, जिस पर वो उसे फोर्स करते हैं।
Special thing to do with white Trash piece of shit like you.
तभी वहाँ टक गन लेकर आ जाता है और उसके फादर की गाड़ी पर शूट करता है और वो डर के वहाँ से चला जाता है। जहाँ डावसन आपको ऐसे नहीं करना था, वो बदला लेने जरूर आएंगे। टक कहता है बिल्कुल, और मैं किसी से नहीं डरता। उसी रात डावसन अमांडा से मिलता है और कहता है तुमको किसी भी प्रॉब्लम में नहीं देख सकता। अमांडा कहती है जो भी हो पर मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। मूवी वापस से प्रेजेंट में आती है जहाँ डावसन एक स्टोर में होता है जहाँ उसे एक लड़का नज़र आता है जो कि उसके दोस्त बॉबी जैसा उसे नज़र आता है। वो उससे बात करता है तो पता चलता है कि वो बॉबी का ही बेटा है जिसका नाम आरन था, जो कि डावसन के फादर के लिए काम करता है। अमांडा और डावसन टक के घर पर पैकिंग करते हुए दिखाए जाते हैं, जहां डावसन अमांडा को कंटिन्यू वॉच करता है, जिस पर अमांडा कहती है कुछ कहना चाहते हो तो कहो। डावसन नहीं। तब अमांडा बताती है कि जब वो कॉलेज गई तो वहां अपने हस्बैंड से मिली और वो प्रेग्नेंट हो गई, जिसकी वजह से उसे उसे शादी करनी पड़ी और उसके बाद उसके सारे सपने भी ख़त्म हो गए। डावसन कहता है यही लाइफ है। मूवी वापस से फ्लैशबैक में जाती है जहां अमांडा डावसन को कॉलेज के एडमिशन के लिए फोर्स करती है। डावसन रेडी हो जाता है। इन दोनों को साथ देख टक कहता है मैं अपनी वाइफ को बहुत मिस करता हूँ। इसके बाद वो तीनों साथ में डिनर करते हैं और उस दौरान टक अपनी लाइफ के बारे में भी उनको बताता है कि वो एक आर्मी में रह चुका था। उसका मानना है कि कहीं कुछ तो है जो चीज़ों को पास लाता है, उन्हें मिलाता है। और इसके बाद अमांडा और डावसन डांस करते हैं। मूवी वापस से प्रेजेंट में आती है जहां पर डावसन को एक फ़ोटो मिलती है जिसमें अमांडा और उसकी बेटी और टक साथ थे, जहां अमांडा अपनी बेटी के बारे में बताती है कि उसे कैंसर था। उसके बाद हम दोनों ड्रिंक करने लगे, मैंने जल्दी ही छोड़ दी, लेकिन हस्बैंड अभी भी पीता है। इसके बाद दोनों साथ में खाना बनाते हैं और बातें करते हैं। तब डावसन कहता है जब तुम यंग थी काफ़ी खुश थी, वो अमांडा मुझे तुम में नज़र नहीं आ रही। तब अमांडा कहती है मुझे भी नहीं पता वो कहाँ है। ऑन डिनर अमांडा डावसन से पूछती है क्या तुम किसी को डेट कर रहे हो। डावसन कहता है मुझे तुमसे ही सच्चा प्यार हुआ और ऐसी आज तक मुझे नहीं मिली। अमांडा कहती है it's late, अब मुझे चलना चाहिए। और पूछती है जब कॉलेज में मेरी गाड़ी ठीक करने में तुमने हेल्प की थी, वो वायर मैंने ही निकाली थी। डावसन कहता है मुझे पता था, मैं एक मैकेनिक था और मैकेनिक किसी भी स्टोरी का हीरो नहीं बन सकता। तब अमांडा उसे किस करती है और वहाँ से चली जाती है। मूवी वापस से फ्लैशबैक में जाती है। इस वीकेंड अमांडा डावसन साथ स्पेंड करने वाले थे, लेकिन उसे टक के काम से उसके कॉलेज जाना था, जहां उसे काम करते करते रात हो जाती है, जहां उसे अमांडा उसके घर पर नज़र आती है और उस दौरान वो दोनों इंटीमेट होते हैं और उनका ये वीकेंड बहुत ही अच्छा जाता है।
Do not believe it. It can never be so.
एक दिन अमांडा के घर पार्टी थी जहां अमांडा डावसन को अपने फादर से मिलवाती है। तब उसके फादर डावसन को अपने कार की कलेक्शन दिखाते हैं और कहते हैं तुम अब कॉलेज जाने वाले हो जिसके लिए पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी जो कि मैं संभाल लूँगा, लेकिन तुमको अमांडा को छोड़ना होगा। तब डावसन गुस्से में वहाँ से मना करके चला जाता है। तब अमांडा उसके पास जाती है और अपने फादर के लिए उसे सॉरी बोलती है और कहती है कि वो गलत नहीं है और कहती है तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो। डावसन कहता है कुछ भी। अमांडा कहती है जिस तरह तुम मुझसे प्यार करते हो मुझे भी वैसे ही तुमको प्यार करने दो। मूवी वापस से प्रेजेंट में आती है। एक लेक हाउस पर बैठे हैं जहां डावसन अपने एक्सीडेंट का बताता है कि जब वो मरने वाला था मुझे सिर्फ तुम दिख रही थी, तुम अपनी लाइफ के साथ खुश नहीं तो तुम क्या करना चाहती हो। अमांडा कहती है तुम समझते क्या हो, मैं तुमसे फिर से प्यार करूं, ऐसा तो तब होता ना जब मैंने छोड़ा होता। डावसन कहता है शायद मुझे तुमसे मिलना था इसीलिए ये सब हुआ। मूवी वापस से फ्लैशबैक में जाती है। डावसन बॉबी की शादी में है। उधर डावसन फादर टक से बदला लेने आते हैं और उसे बहुत मारते हैं। जब डावसन घर आता है तो टक को देख उसे गुस्सा आता है और टक की गन उठाकर अपने फादर को मारने जाता है, जहां बॉबी उसके पीछे पीछे आता है और उसे बहुत रोकने की कोशिश करता है पर वो नहीं सुनता और अपने फादर के पास जाता है और वहां पर बाप बेटे में हाथापाई के दौरान एक गोली चल जाती है जो कि उसके दोस्त बॉबी को लग जाती है। और ये देख डावसन बहुत ज़्यादा रोता है और उसे बहुत गिल्टी फील भी होता है कि अगर वो उसकी सुनता तो वो आज जिंदा होता। वो कस्टडी में था जहां टक उससे मिलने आता है और कहता है कि तुम अभी भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकते हो, पुलिस तुम्हारे नहीं तुम्हारे फादर की तलाश में है, अगर तुम पुलिस को सपोर्ट करोगे तो तुम्हें बहुत कम सज़ा होगी और वो एक एक्सीडेंट था, खुद को ब्लेम मत करो। डावसन बाहर जाता है और अपने फादर के अगेंस्ट पुलिस को सपोर्ट करता है। डावसन को भी आठ साल की सज़ा हुई है। अमांडा उसे मिलने जेल आती है जहां डावसन उसे कहता है नेक्स्ट टाइम यहाँ नहीं आना, मैं तुम्हारे लिए सही नहीं, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और हमेशा करता रहूँगा, लेकिन अब ये रिलेशनशिप हमको यहीं ख़त्म करनी होगी। तुम्हारी अपनी लाइफ अपने सपने जियो और यहाँ रोज़ मिलने मत आओ। लेकिन अमांडा उसे मिलने रोज़ आती है लेकिन वो उससे नहीं मिलता। मूवी वापस से प्रेजेंट में आती है। डावसन उसे सब बताता है जिस पर अमांडा उसे कहती है तुमने मुझे बहुत हर्ट किया। डावसन कहता है मैं तुमको अपनी वजह से कोई तकलीफ़ नहीं दे सकता था। अमांडा कहती है ना मिलकर तुमने मुझे और ज़्यादा तकलीफ़ें दी, जब मैं अपने हस्बैंड को डेट कर रही थी तब भी मैं तुमसे मिलने आती थी, जब मेरी डॉटर की डेथ हुई उस समय मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत तुम्हारी थी, मैं हर जगह हर वक्त तुमको ढूंढ रही थी, मुझे तुम्हारी ज़रूरत थी। जिस पर डॉसन अमांडा को गले लगा लेता है। रात को जब दोनों साथ होते हैं, बातें करते हैं, इसके बाद वो बाहर जाते हैं, घूमते हैं, डांस करते हैं और वहाँ पर वो दोनों इंटीमेट भी होते हैं। इस तरह उनका वीकेंड बहुत अच्छा जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग अमांडा को उसके बेटे का कॉल आता है। तब डॉसन कहता है हम ये सब गलत कर रहे हैं, तुमको अपनी मैरिड लाइफ को एक और मौका देना चाहिए। हम दोनों एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं और दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें उनका प्यार नहीं मिलता। तब अमांडा अपने घर जाती है वो अपने हस्बैंड से बार बार बात करने की कोशिश करती है, लेकिन वो इतना बिजी है कि वो उससे बात ही नहीं कर पाती।
और
इस सब से अमांडा बहुत ज़्यादा दुखी होती है। वहीं डॉसन अभी भी टक के गार्डन की टेक केयर कर रहा है और बॉबी की वाइफ से वो मिलने जाता है क्योंकि वो आज भी गिल्ट फील करता था और उसे कहता है अगर तुमको कोई भी हेल्प चाहिए मुझे बोलना, मैं करूँगा। जिस पर वो डॉसन से कहती है कि उसके बेटे को वापस घर ले आओ, जो कि वो डॉसन के फादर के साथ में इलीगल काम करता था। उसी रात डॉसन आर्यन से मिलता है और घर जाने का बोलता है। तभी डॉसन फादर वहां आ जाते हैं, जिस पर वो डॉसन को कहते हैं आरिक का अब यही घर है और वो यहीं रहेगा। डॉसन आरिक को बहुत ज़्यादा समझाता है, जिस पर आरिक डॉसन की बातें सुनकर लौट जाता है। वहीं अमांडा अपने हस्बैंड से कहती है कि अब वो साथ में और नहीं रहना चाहती है, उसे डिवोर्स चाहिए। लेकिन अमांडा हस्बैंड उसकी बातों को सीरियस नहीं लेता और वो वहाँ से गोल्फ खेलने के लिए चला जाता है। तब अमांडा डॉसन को कॉल करती है, लेकिन कॉल रिसीव नहीं होता। तब अमांडा वॉइस मैसेज छोड़ती है, जो कि अमांडा कहती है मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और हमेशा करूँगी। उसी रात अमांडा को हॉस्पिटल से कॉल आता है कि एरिक का एक्सीडेंट हुआ है, जहाँ जाने पर पता चलता है कि उसका हार्ट रिप्लेस करना पड़ेगा। वहीं डॉसन ऑन the way है तो वो अमांडा का मैसेज सुन रहा था। तभी कोई उसकी गाड़ी को टक्कर मारता है, जिस पर डॉसन गुस्से में बाहर आकर उन दोनों को मारता है। वहीं अमांडा जब सोकर उठती है तो डॉसन उसके सामने बैठा नजर आता है, लेकिन अगले ही पल वो गायब भी हो जाता है। कुछ दिन बाद अमांडा के बेटे का ऑपरेशन सक्सेस हो चुका है और वो अपने घर चले जाते हैं। तभी अमांडा की माँ उससे मिलने आती है तो वो उसे बताती है कि डॉसन की डेथ हो चुकी है। जिस रात उस पर हमला हुआ था उसी रात उसके फादर ने उसे शूट कर मार दिया था।
Movie after one year दिखाई जाती है, जहां पर अब अमांडा का बेटा यूनिवर्सिटी में है। अमांडा जैसा वो चाहती थी बच्चों के लिए कुछ करना, अब वो कर रही थी। तभी अमांडा को उसके बेटे का कॉल आता है और वो पूछता है, वो जानना चाहता है कि जिसने उसे हर्ट दिया जो कि डावसन था, क्या तुम उसे जानती थी? तब अमांडा वापस डक के उसी कॉटेज आती है जहां वो डावसन से आखिरी बार मिली थी, जहां उसे डावसन को उसके लिए एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा था, मैं हमेशा अपनी डेस्टिनी की तलाश में रहता था, जब मेरा एक्सीडेंट हुआ तब मैं तुमसे मिला, जहां मुझे लगा कि मुझे वापस नई ज़िंदगी मिली जो कि तुम ही थी। तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड, तुम मेरी लाइफ का बेस्ट पार्ट हो। जब तुम मेरे साथ होती हो मैं खुद से भी प्यार करता हूँ। लेटर पढ़ने के बाद वो उस गार्डन में जाती है जहाँ पर डावसन ने टक के याद में तैयार किया था, मीन्स लगाया था, जहाँ पर उसे डावसन के होने का एहसास होता है और मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। डावसन के लेटर में लिखा था दोस्तों कि तुम ही मेरा बेस्ट पार्ट हो, जो कि मूवी का टाइटल है Best of Me. दोस्तों मूवी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपके कीमती सुझाव हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.